Kashmir में दरअसल एक बड़ी खबर अभी आ रही है। Kashmir में बुलंद राष्ट्रवाद को लेकर केंद्रीय मंत्री V K Singh ने कहा है कि घाटी में लोकतंत्र की जीत हुई है और gupkar gang की हार। V K Singh ने साफ कहा है कि पीओके हमारा है और उसे लेकर रहेंगे। V K Singh ने और क्या कुछ कहा है, आइए सुनाते हैं आपको।
इस वक्त मेरे साथ केंद्रीय मंत्री V K Singh जी हैं। सर, सबसे पहले तो प्रश्न यही है जिसकी चर्चा सबसे ज्यादा हो रही है कल के काउंटिंग के बाद कि घाटी में चौहत्तर सीटों के साथ आप लोग आए।
देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा कि डीडीसी के इलेक्शन में अगर आप सही मायने में देखें तो लोकतंत्र की विजय हुई है। ऐसे इलाके जिनमें कभी कोई नहीं निकलता था वोटिंग के लिए, 50% से ज़्यादा लोग वोटिंग के लिए निकले। ऐसी जगह पर जहां होता था कि कोई वोट सिर्फ एक ही उसके लिए नाम के लिए दी जाए, उसकी जगह लोगों ने चुना लोगों को कि किसके लिए उन्होंने वोट करनी है। तो लोकतंत्र की विजय है और एक बहुत अच्छी बात है, क्योंकि इससे एक जो संदेश जाता है, और खासकर सीमा के पार, कि Kashmir का और जम्मू का हर एक व्यक्ति विकास चाहता है, लोकतंत्र चाहता है और चाहता है कि बाकी भारत की तरह जम्मू और Kashmir के अंदर भी जो फायदा हुआ है लोकतंत्र के कारण वो वहां पर।
सर, आप तो जो कह रहे हैं वो ठीक है, पर jammu kashmir की पूर्व मुख्यमंत्री mehbooba mufti बिल्कुल अलग बात कर रही हैं। उनका तो कहना है कि हमारी सीटें सबसे ज़्यादा आई हैं, एक सौ एक, एक सौ दो के आसपास वो पहुंचे हैं गुपकार जो गठबंधन है। तो वो ये कह रही हैं कि जो तीन सौ सत्तर गलत तरीके से हटाया गया उसके खिलाफ ये वोटिंग है और हमारा जो आंदोलन है, हमारा जो संघर्ष है वो जारी रहेगा।
ऐसा है, ये वोटिंग किसी के खिलाफ नहीं है। इन लोगों ने तो पहले वोटिंग इस इलेक्शन के अंदर हिस्सा लेने से मना कर दिया था, बाद में इनको लगा कि ये तो गड़बड़ हो जाएगी। अब जो वोटर आपने किसी भी कारण से आपके लिए वोट की है उसने पहले, उसी ने अब आपके लिए वोट किए। लेकिन अब एक चीज का फर्क आया है, अब आपको मुकाबला मिला है और मुझे आशा है कि आप जब ये रेगुलर तरीके से इलेक्शन होंगे तो इनके अंदर और मैच्योरिटी आएगी।
नहीं, उमर अब्दुल्ला साहब भी कह रहे हैं कि हमने इस चुनाव में कोई रेफरेंडम नहीं बनाया, ना ही हमने कोई कैंपेन किया।
वो भी कुछ बोल रहे थे,
भारतीय जनता पार्टी ने खूब जम के कैंपेन किया है।
सबने कैंपेन किया, ठीक। उनके अगर मैं उमर साहब की नेशनल कॉन्फ्रेंस की पार्टी की बात करूं, विजय, विजयपुर के एरिया में सांबा के पास उनके बड़े नेता हैं सुरजीत सिंह सलारिया, उन्होंने कह रखा सारी सीट हमारी होंगी, हमेशा हमारी होती है, हमारा तो गढ़ है। अब उनसे पूछेगा उनकी कितनी सीट आई, मैंने वहां पे जाके कैंपेनिंग की थी।
सफाया हो गया उनका। तो ये ये अब जो है ख्याली पुलाव चल रहे हैं लोगों के, इसलिए मैंने कहा जीत जमहूरियत की हुई है, राष्ट्रवाद की हुई है, जीत विकास की हुई है, जीत लोकतंत्र की हुई है।
राष्ट्रवाद की हुई है।
और हम अगर उसको लेकर साथ में चलें और ये उल्टी सीधी चीजें अपने दिमाग में से निकाल दें तो इसमें जम्मू और Kashmir का भला होगा।
जनरल vk Singh को आप सुन रहे थे, ये जीत राष्ट्रवाद की है, जीत जमहूरियत की है।
में हो या घर पर, अब होगी हर खबर आपके हथेली पर। ऐप स्टोर में जाएं और डाउनलोड करें ZEE Hindustan ऐप। पांच भाषाओं में चुने अपनी पसंद की भाषा। ZEE Hindustan के लाइव टीवी पर कीजिए क्लिक और देश दुनिया की हर खबर पर रखिए 24 घंटे अपनी नजर।